नमस्ते क्या आप लोग ने इमेल बेजा अपने राई जूटते हुए ला कमिशन आफ इंडिया जो इंडियन गवर्नमेंट ने बिटाई है अपनी राई बेजने के लिए यूनिकॉर्म सिविल कोड के उपर मैंने तो बेज दिया आपने नहीं बेजा तो आप पहले यूनिकॉर्म सिविल कोड क्या है उसके बारे में समझ जिये और क्या लिखना है किस मैं लाड़ी में लिखकर बेजना है वो सब मैं पिंड कामेंट में आपको दे दूंगी उसकी बारे में और मैंने क्या राए लिखा है वो भी बता दूंगी इस वीडियो में तो अन्त तक जुड़े रहे तो यूनिकॉर्म सिविल कोड के बारे में जाना है तो पहले आप अपने सम्विदान किस तरह से चलती है आपको मालूम में होना चाहिए हमारे इंडियन सोसेटी में दो तरह की में लास है वो एक इंडियन पीलर कोड बोले तो यूनिफर्म क्रिमिनल ला कहते है उसको जो भी सारे देश में जो भी हच्चा करे हो या कुछ भी क्राइम करे को उसका सिख्षा एक ही तरह का है मगर प्राब्लम आती है जो 1947 से अमबेदकर जी एक डिमांड रखा है आर्टिकल 44 की तहर्ट को यूनिफर्म सिविल कोड होना चाहिए देश में ताकि सारे जो भी जिन्दकी सिविल पावर अस्मृती के तहर्ट सारे एकता हो मगर ऐसा नहीं हुआ तो इसलिए इसको आप लाना पड़ रहा है जैसे आप लोगों को मालम है फंडमेंटल राइट्स बोले तो कांस्ट्यूशन में एक मैगन कार्टना की तरह देखते है अच्छनत अधिकार एक नागरिक के लिए मिलता है वो फंडमेंटल राइट्स है अंबेतकर जी ने यूनिफर्म सिविल कोड अंडर आर्टिकल 44 में उन्होंने कहा ये नावल फीचर है ये बिना आत्मा की इंसान को कैसे देखा जाता है ऐसे यूनिफर्म सिविल कोड होया तो ही इसका कांस्ट्यूशन का आत्मा रहती है वारना कांस्ट्यूशन बिना आत की एक चीज है बोलके उन्होंने बताया मगर अफसोस की बात है अम्रत कल की टाइम पर भी हमारे देश में यूनिफॉर्म सिविल कोड नहीं आया मगर यहां पर ज्यादा तर लोग हिंदूर से समझते हैं हम सेकलर कंट्री में जी रहें समविदान सबसाद के लिए एक है ऐसा मगर देश दो कानून में चलती है वो क्रिमिनल ला याव सिविल ला में जो इंडियन प्रिमिनल कोड की तहरे क्रिमिनल ला तो सबके लिए बराबर है मगर देश तब बढ़ रही है जब यूनिफॉर्म सिविल कोड ना होने से क्या है यूनिफॉर्म सिविल कोड उसका फी ला कमिशन भीटा है ताकि Uniform Civil Code को अच्छी तरह ला सके तो इसमें आप हारिज जनता का राय मांगा है उसका इमेल आईडी भी प्रावधान कर दिये है तो Uniform Silent Features क्या होगी Uniform Civil Code का तो कि जब देश में Constitution समितान बना तो Hindu Code Bill बना उसकी तरह से Hindu Marriage Act में येखी marriage होगी हिंदू का एक परसन का और बिना उस marriage में wife के concern के बिना वो विक्ती दूसरा marriage नहीं कर सकता उसका diverse कैसे हो कैसे वो उसका maintenance देखना का है अगर diverse हुआ तो ये सब लिखा गया है मगर बात तब जेश वहां बट रही है यहां तो हिंदू के लिए Hindu Code Bill लाया नहरू ने मगर नहरू ने मुस्लिम marriage act ऐसा कुछ नहीं बनाया पारसी या क्रिस्टियन का नहीं बनाया चो जैसे मोडी जी ने कहा जेश में दो कानून नहीं हो सकते हैं महगर यहां पर marriage act के नाम पर Hindu marriage act ही Muslim marriage act पारसी marriage act और Christian marriage act की तरह देश बट रहा है एक को हिंदू को एक ही marriage के लिए मजबूर कर रहा है हम दो हमारे दो बोलके population control के लिए Hindus को ही मजबूर कर रहे मगर दूसरी तरफ easily वो चार शादिया करके 40 बस्चे पैदा कर सकते हैं ऐसा दो कानून इंडिरेक्ली चल रही है courts कितना भी करे तो ये loopholes की वज़े से किसी का भी वो justification नहीं दे पा रही है इसलिए courts supreme court ने भी कहा uniform civil court law ताकि हम कुछ crimes को control कर सकते हैं तो crimes क्या हो रहा है इसमें तो crimes बोले तो पहले इसका classification सब देखिए इस draft में क्या है इसमें पहले ये सारे marriages act को comment करके एक marriage करके गेंगी इस marriage act में क्या होगी बोले तो तुम जिस religion की तहक्त से आप marriage करो मगर तुम एक registration number की तरती जाना जाएगे जैसे आदार number आपको जरूर मंद register करना है अगर आपका शादी compulsory हो constitution आपको recognize करना है तो registration of marriage compulsory हो second feature है कि diverse अगर हिंदू एक वेक्ति marriage की बाद दूसरा marriage करना है तो पहले वेक की compulsory उनका अनमती होना चाहिए वार्ना diverse के लिए apply करके दूसरा marriage कर सकता है अगर इस diverse में भी वो course जाकर ही apply करना है और उसका course decide करेंगे कितना alimony उनका जीवन के लिए उस wife के लिए कितना money होना चाहिए कितना monthly हो या compulsory कुछ maintenance के लिए प्रावदान करेगी मगर ये community है Muslim community इसमें चार शादिया मंजूर है इसलिए वो first wife को बिना अनमती लेके वो दूसरा marriage कर सकता है और first wife को जरूर अगर तीन महिने में बंद कमरे में बैटकर तलाग तलाग तीन बार बोल दिया तो उसको तलाग हो जाती है उसका कोई maintenance के लिए कुछ alignment देने की जरूरत नहीं होती तो इसी देश में दो महिला को दो तरह की law face कर रही है बोले तो हम हिंदू के लिए एक law और उसके next door में जिने वाले दूसरे मज़िप की लोग के लिए दूसरा law ऐसा होना अवसा वद्यानिक है यह justifiable नहीं है fundamental की rights की तहत है तो यह कोई हिंदू law इस पर तोपा नहीं जा रहा है एक समीदान को equality की direction में ले जा रही है तर्ड फीचर है इसमें maintenance मेंटेनेंस हिंदू आल्रड़ी इसको maintenance वो सब डैवर्सी में आ जाते ही हिंदू कुछ नहीं सीखने की जरूराइप नहीं है वो आल्रड़ी हिंदू कोड के बिलते रहते हैं वो straight forward जिंदगी जी रही है तो क्रिश्टियन स्पार्सी को भी तोड़ा effect होगी मगर यह जो effect ज्यादा होने वाली है वो Muslim community वो cleverly play करते हैं उनको शरियाला क्रिमिनल में शरियाला नहीं चाहिए मगर केवल marriage act में ही उनको शरियाला चाहिए ताकि वो आराम के चार वाइप से जिंदगी जीसके और भच्चे पैदा करें और human rights, minority rights के लिए वो इस देश में लड़ते रहे एक ही काल्नी में एक हिंदू के लिए अलगला, Muslim के लिए अलगला नहीं हो चाहिए अगर किसी wife ने अपने husband में उपर complaint किया तो police उसको उटा कर लेकर तीन महिना बिना बेल के रख सकती है मगर अगर वो ही complaint Muslim महिना ने अपने husband में आकर नहीं करते हैं अगर करे तो उसको चाहे पर बुला कर चोड़ देते हैं क्योंकि कोई समीदाने नहीं उनको punish करने के लिए इसलिए uniform civil code कर लाने की हम हिंदू सारे जनता मांग कर रहे हैं एक अकेले Muslim सपोस कर रहे हैं क्योंकि उन लोग को डर है कि उनके wives उनके आगे ने जा सकती है और फीचर है inheritance यानि संपतिक रहने एक फैमिली में आउरत बत्चियों को भी मर्द बत्चियों के सेम equal rates होगी property division में बाबाब के बाद आउरत बत्चियों को भी property में हक हो गई इसका प्रावदान करने वाली ह है inheritance इसमें silent feature का और fifth feature है दतती करन तो किसी और religion में accept ही नहीं है तो यह अलकेला Hindu religion में ही दतती करना है तो इसमें Muslims को या Christians को पार्सी को कुछ लेन देन ही नहीं है तो यह पांच features है Hindu civil code के अंदर तो इसमें government of India आपको भी राय मांग रही है अगर आप कुछ सलहा दे सकते हैं तो सलहा दीजें तो इस uniform civil code को अपोस करने वाले work settlers, work believers क्या बोल रही है और Muslim community क्या बोल रही है तो article 26, 25, 29, 30 deviate होती है और article 44 है uniform civil code उससे पहले आने वाले article 37 कहती है इसमें कुछ फाइदा होने वाला नहीं है इससे देश बढ़ रही है नहीं unit हो रही है बोल के बोल रहे हैं कितना भी हो मगर जरूर ये तो article 37 का problem है मगर overall the constitution क्या करती है बोलती है equality, fraternity, secularism बोलके हमारे constitution preamble में बोलती है जब वो लोग नहीं आए 50% of women population suffering हो रही है तो कायका constitution तो कायका सम्वितान इसलिए uniform civil code को राना चाहिए हर एक ला में drawbacks होगी मगर हमको government को support करना चाहिए आप यह ऐसे करेंगे ऐसा मैं उमेद रखती हूँ कि मैंने क्या मेल में बेजा है government of India को कि मैंने बोला कि civil marriage act के लिए एक uniform civil code के लाना चाहिए हिंदूस को फिर एक बर इसलिए civil religious act भी लाना चाहिए दिसमें सारे religious institutions के उत्पर taxes होना चाहिए या उसका कोई land के लिए जैसे 2014 में Congress government जाते जाते इतने वकव बोड को इतने land दे दिये कि जो नया Parliament बनी है विस्तारा के लिए उनको लिए पर्मिशन मांगने पड़ी है government of India ऐसा ना हो इसका प्रविदान करें और जो temples काली हिंदू का जो भी मंदिर देवालाई है उस पर taxes होना उसमें endowments act कित है तो लोग interfere होना और दूसरे religious में crowd management तक ही नहीं होना यह injustice है जैसे हिंदूस religious में आप government गुषती है असारे religious में भी government गुषना है नहीं तो ही time free of temple कर दीजिए बोलके मैंने इनको suggestion में आपना suggestion बेजा और उसको आप में comment दे दूंगे आप भी बेजिए ताकि government को support मिले जै हिन जै बारत कर दो कर दो